हेलो फ्रेंड्स, मैं R B Yadav स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस VIDEO Series में हम लोग आने वाले मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए Ncert Math का सॉल्यूशन देख रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं class 10th math NCERT, और दोस्तों एनसीईआरटी के तीसरे चैप्टर में हम अभी पढ़ाई कर रहे हैं जिसका नाम है आपका दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। और दोस्तों आपको बता दें कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में हम 3.1 का पूरा सॉल्यूशन कर चुके हैं और आपका पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर का पूरा एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर चुके हैं। अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों आज जो हम पढ़ने वाले हैं प्रश्नावली 3.2 का पहला क्वेश्चन आज क्या करने वाले हैं दोस्तों, हम पढ़ाई करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों में Share कर दीजिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो SUBSCRIBE के लाल बटन को दबाकर चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि कोई भी नया वीडियो हम Upload करें तो उसका Notification सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए प्रश्नावली आपका 3.2 का पहला का पहला क्वेश्चन आज क्या करने वाले सबसे पहले हम लोग बनाने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन जो है बोल रही है कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए। आपको दोस्तों बताए थे कि इस चैप्टर में क्या होगा, एक ही टाइप का क्वेश्चन आएगा, दो समीकरण या तो दिया रहेगा, एक दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, एक या तो दिया रहेगा दो समीकरण या नहीं तो दो समीकरण आपको क्या करना होगा, निकालना होगा, स्टेटमेंट दिया रहेगा। तो आपको बस इस चैप्टर में पूरा चैप्टर में एक ही काम करना है कि दो समीकरण दिया रहेगा और उस दो समीकरण को हल करना है। हल करने का मतलब है कि x और y का मान क्या करना होगा दोस्तों, आपको निकालना होगा। और x और y का मान निकालने के लिए हम लोग अनेकों विधि का प्रयोग करेंगे। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण विधि, और एग्जाम में आपका एक क्वेश्चन 5 मार्क का यहाँ से फिक्स होता है ग्राफ विधि से। तो ग्राफ विधि अभी हम लोग पढ़ाई कर रहे थे, इसको अच्छा से अच्छा से आप लोग क्या करती है तैयारी करते चलिए। तो यहाँ पर क्या होगा, हम लोग जो है यहाँ पर बोला जा रहा है कि निम्न समस्याओं के रैखिक समीकरण युग्मों युग्म बनाइए, रैखिक समीकरण युग्म क्या कीजिए बनाइए और उनके ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है आपको, जो आपको बता दें कि पहला जो क्वेश्चन है उसमें दो क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहला का पहला अभी हम सबसे पहले देख रहे हैं। आपको करना क्या है, ये जो स्टेटमेंट दिया गया है इससे आपको क्या करना है, रैखिक समीकरण युग्म बनाना है और तब उसको ग्राफीय विधि से हल करना है। किस विधि से, ग्राफीय विधि से आपको क्या करना है, हल करना। हल करने का मतलब कि x और y का मान आपको क्या करना है, निकालना है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं अपने सॉल्यूशन को देखते हैं। सबसे पहले आपका जो हम पहला का पहला जो है जो समस्या उसको बनाते हैं। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि कक्षा 10 के दस विद्यार्थियों ने एक गणित की पहेली प्रतियोगिता में भाग लिया। कितना विद्यार्थी टोटल भाग लिया दोस्तों? दस। ये आपको याद रखना है कि कितना टोटल विद्यार्थी है, टोटल विद्यार्थी है दस। अब बोला जा रहा है कि यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो, यानी कि लड़की का संख्या चार क्या है, लड़कों की संख्या से अधिक है, तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। आपको क्या करना है, लड़का और लड़की का संख्या क्या करना है दोस्तों, निकालना है। तो आपको बता दें कि एक यहाँ पर आप सिस्टम यूज करेंगे इस चैप्टर में, या फिर लैंग्वेज वाला जो भी क्वेश्चन आएगा उसमें आपको जो निकालने के लिए बोले उसी को हम एक्स और वाई क्या करेंगे, मानेंगे। तो यहाँ पर लड़का का संख्या और लड़की का संख्या निकालना है तो एगो को एक्स मानेंगे और एक को क्या मानेंगे दोस्तों, वाई मानेंगे। जो निकालने के लिए बोले उसी को क्या करना है, मान लेना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, जब आप इसका हल कीजिएगा तो लिखिएगा माना कि लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या बराबर हम मान लिए x, यानी कि मान ले कि लड़की का संख्या कितना है, टोटल लड़की है x, तथा लड़कों, लड़कों की संख्या, लड़कों की संख्या बराबर मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं दोस्तों, y। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न में एक आप देख सकते हैं कि टोटल स्टूडेंट कितना है, दस विद्यार्थियों ने गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। इसका मतलब जो टोटल विद्यार्थी था वो कितना था, दस था। तो हम लिख सकते हैं x plus Y बराबर दस, यानी कि लड़का एवं लड़की के संख्या को जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा मुझे, दस मिलेगा। ये हम नहीं कह रहे, ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि टोटल विद्यार्थी कितना है, दस विद्यार्थी ने ही भाग लिया था और उसमें कुछ लड़के हैं कुछ लड़कियां हैं। तो लड़का लड़की की संख्या को और लड़का की संख्या को जोड़ देंगे तो मुझे दस मिलेगा और इस समीकरण को नाम दे देंगे समीकरण एक, ठीक है। पुनः आप दूसरा बात देख सकते हैं कि क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक हो, यानी कि लड़की का जो संख्या है वो लड़का की संख्या से चार अधिक है, तो आप कह सकते हैं कि जैसे हम क्या करेंगे इधर, ये हो गया लड़की का संख्या और ये क्या हो गया दोस्तों, लड़का का संख्या। एक्स हम किसको माने हैं, लड़की की संख्या को माने हैं, और वाई किसको माने हैं, लड़का को संख्या को माने हैं। इसका मतलब ये चार अधिक है और ये चार कम है। तो आप क्या करेंगे, लड़की के संख्या में से अगर लड़का के संख्या को घटाएंगे तो आपको क्या मिलेगा दोस्तों, चार मिलेगा। क्यों? क्योंकि चार ये अधिक है। जैसे आपको बोल दिया जाए कि भाई दस में से क्या करो, चौदह में से क्या करो, दस को घटाओ, तो ये चार अधिक है और दस घटा रहे तो कितना मिलेगा मुझे, चार। तो यही बात क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि लड़की का जो संख्या है वो लड़का की संख्या से चार अधिक है, तो इसका मतलब है इसमें से आप इसको घटा दीजिएगा तो कितना आपको मिलेगा, चार मिलेगा। और इस तरह से दूसरा समीकरण भी आपके सामने आ गया और इसका नाम दे देंगे समीकरण दो। क्या देंगे दोस्तों इसका नाम, समीकरण दो दे देंगे। अब ये आपका समीकरण निकल गया, बीजगणित निरूपण हो गया। अब आपको करना, इसको ग्राफ विधि से हल करना है। किस विधि से? ग्राफ विधि से हल करना है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे अब ग्राफ विधि से हल, ग्राफ विधि से क्या करेंगे, अब हल करेंगे तो लिखेंगे समीकरण एक से। क्या करेंगे, समीकरण एक से, समीकरण एक से। आप लोग तो क्या करेंगे, ये जो बात हम इधर लिख रहे हैं आप नीचे ही लिखेंगे, ठीक है, लेकिन हम उधर आपका क्या कर रहे हैं, समीकरण एक से। तो x प्लस वाई बराबर दस, क्या है दोस्तों आपके पास, x प्लस वाई बराबर दस है। हम क्या करते हैं, या तो x को बाएं रखिए, नहीं तो आप y को बाएं रखिए। तो हमने क्या किया, आपको x को बाएं रख लिया और दस पहले से उधर है और प्लस वाई जाएगा तो क्या होगा दोस्तों, माइनस वाई, और केवल x बच गया मेरे पास बाएं। तो हम क्या करेंगे, इधर इसके लिए एक बॉक्स बना लेंगे, बना लिए बॉक्स। अब इस बॉक्स में क्या करेंगे हम लोग, जानते हैं आप सब पिछले क्वेश्चन में आप लोग पढ़ाई करके आ चुके हैं तो बहुत सारा चीज़ अब आप लोग समझ गए होंगे। एक्स कॉमा वाई लेंगे इसमें। अब जो दाहिना साइड है उसका वैल्यू आपके द्वारा खुद क्या किया जाएगा, लिया जाएगा। आपको जो मन में आवे वो लीजिए, लेकिन कुछ ऐसा मान लीजिए कि x का वैल्यू छोटा से छोटा आना चाहिए। अब ऐसा नहीं करेंगे कि y का मान आप पचास ले लेंगे, तो y का मान पचास ले लेंगे तो x का मान आपको मिलेगा पचास। अब दस में से पचास घटेगा तो माइनस चालीस, तो वैसा मान हम नहीं लेंगे। आपको दस में से कितना घटाएंगे कि आपको कुछ न्यूनतम मान, अब एक ले लेंगे तो दस में से एक घटाएंगे तो नौ आ जाएगा। तो हम y का मान ले लेते हैं यहाँ पे पाँच, बहुत ही सूटेबल मान होगा। Y का वैल्यू क्या दे दिए पाँच, यानी कि दस और ये हो गया पाँच। तो दस में से आपका पाँच घटेगा तो कितना होगा दोस्तों पाँच, और वो पाँच किसका वैल्यू हो जाएगा x का। तो यहाँ पर आपका ए बिंदु मिल गया पाँच कॉमा पाँच। फिर एक, एक स्टेप ऐसा ही फिर करेंगे हम लोग। इस बार हम y का वैल्यू ले लेते हैं चार, तो y का वैल्यू कितना हम लिया दोस्तों चार लिया। तो y का वैल्यू आप अगर चार लेंगे तो दस में से ये चार घटाएंगे तो x का वैल्यू आपको कितना मिलेगा छः मिलेगा। इस तरह से हम b बिंदु के बारे में कह सकते हैं कि छः कॉमा कितना होगा दोस्तों चार होगा। तो समीकरण एक का काम हो गया खत्म। फिर लिखेंगे पुनः समीकरण दो से, यानी कि समीकरण दो से, तो समीकरण दो से यानी कि अब समीकरण दो का भी दो पॉइंट निकालेंगे। समीकरण दो कितना है, x माइनस वाई बराबर आपका चार है, तो लिखेंगे x माइनस वाई बराबर चार। और आप जब ऐसे लिखेंगे तो आप y को हम उस साइड क्या करते हैं भेजते हैं, उधर पहले से चार है और ये y जाएगा तो क्या होगा दोस्तों आपका प्लस वाई हो जाएगा, ठीक है। अब बाएं में केवल x बच गया तो इसके लिए एक बॉक्स का निर्माण करेंगे, ठीक है। और बॉक्स का निर्माण करने के बाद आपको क्या करना होगा, जिस टाइप से ऊपर के उस टाइप से आपको इधर भी क्या होगा, बिंदु लेना होगा, कम से कम दो बिंदु। इसमें x ले लीजिए, इसमें y, और ये होगा x कॉमा वाई। अब y का वैल्यू हम कुछ भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हम y का वैल्यू लेते हैं दो, कितना लेते हैं, दो लेते हैं। तो आप जो है दो लीजिएगा तो आपका बड़ा हो जाएगा। हम लेते हैं एक मिनट, हम y का वैल्यू जीरो ले लेते हैं, ठीक है। तो y का वैल्यू जीरो लेंगे, कुछ भी आप ले सकते हैं, कोई आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या लेना चाहते हैं। ये कुछ भी वैल्यू लीजिएगा, आंसर में आपका कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो हम y का वैल्यू जीरो लिए तो ये हो गया जीरो प्लस चार, तो जीरो प्लस चार तो कितना होगा चार, तो वो x का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों चार। इस तरह से जो आपका सी पॉइंट मिला वो मिला चार कॉमा जीरो। अब हम क्या करते हैं, आपका y का जो वैल्यू है, y का वैल्यू एक ले लेते हैं, कुछ भी ले लीजिए एक, तो चार प्लस एक पाँच, तो वो पाँच किसके बराबर हो जाएगा x के। तो आपको x का वैल्यू यहाँ पर क्या लिखना पाँच, यानी कि d जो बिंदु मिला आपको वो मिला पाँच कॉमा एक, पाँच कॉमा क्या मिला दोस्तों एक मिला। इस तरह से चार बिंदु आपको मिल गए। अब आपको क्या करना है, इसी चारों बिंदुओं को कार्तीय तल पे दिखाना है और उससे जो ग्राफ मिलेगा उससे हमको हल। तो आप इस क्वेश्चन को गौर से अभी देखते रहिए, क्योंकि अब x और y का मान कैसे आपको आएगा ग्राफ से। अभी तक ग्राफ आपको केवल बताए हैं, अब ये नहीं बताए हैं अभी तक कि भाई ग्राफ से x और y का मान कैसे निकलता है, लेकिन इस क्वेश्चन में आपको हम बताएंगे कि ग्राफ से x और y का मान कैसे हम निकालते हैं, वो आपको बताएंगे। तो बन रही है लास्ट तक, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम इधर मिटाएंगे आपका और इधर आपका क्या करेंगे हम ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम इधर मिटा लेते हैं और आपका ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। इस दोनों बिंदु जो आपको मिला चार बिंदु, उस चार बिंदु के मदद से हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, ग्राफ बनाएंगे। तो चलिए एक हम ग्राफ यहाँ पर क्या कर लेते हैं, बनाते हैं। आपका जो है पहले तो आप कार्तीय तल बनाएंगे और आपको दोस्तों याद रखना होगा कि कार्तीय तल किसके द्वारा दिया गया था। ये जो तल है दोस्तों आपका, जो इस तरह से हम क्या करते हैं बनाते हैं इस टाइप से, ये जो आपका बनाते हैं हम लोग, ये इसका नाम देते हैं हम लोग कार्तीय तल। लेकिन एग्जाम में एक बार पूछ लिया गया था कि कार्तीय तल किसने दिया, तो आपको याद रखना कि कार्तीय तल रेने द कार्ते, नाम याद रहेगा, रेने द कार्ते के द्वारा क्या है दोस्तों दिया गया था, तो आप याद रखेंगे इसको। ये आपका x ले लीजिए, ये माइनस एक्स, ये y और ये माइनस वाई। सबसे बड़ा वैल्यू आपके पास क्या है पाँच, छः, तो छः ले लीजिए आपका एक दो तीन चार पाँच छः।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। आप लोग क्या करेंगे, एकदम ये ये आपका जीरो हो जाएगा। ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब आपको क्या करना है, आप सभी को पता है कि दाहिना तरफ और ऊपर प्लस होता है, नीचे और बाएं तरफ क्या होता है दोस्तों, माइनस होता है। तो माइनस वाला तो पॉइंट आपके पास कोई है नहीं, हमने वैल्यू ही ऐसा लिया कि माइनस वाला कोई पॉइंट नहीं आए तो, लेकिन फिर भी एक पॉइंट दो पॉइंट ले लीजिए, एक दो, ये माइनस वन, ये माइनस टू, ये आपका माइनस वन और ये आपका माइनस टू, ठीक है। अब हम ए बिंदु को बैठाएंगे तो ए बिंदु है पाँच कॉमा पाँच, यानी कि एक्स पे पाँच और वाई पे भी पाँच। तो एक्स पे पाँच आप सीधे चलेंगे पूरा वर्टिकल नब्बे डिग्री का कोण बनाते हुए, और वाई पे पाँच लगभग ये बिंदु, ये बिंदु आपका एक्स पे पाँच आ रहा है, ठीक है, एक्स पे पाँच आ रहा है, ये बिंदु आएगा लगभग, ठीक है, एक्स पे पाँच आ रहा है ये, और वाई पे भी क्या जा रहा है दोस्तों पाँच। तो ये बिंदु जो है आपका हो गया ए, यानी कि पाँच कॉमा पाँच। बिंदु बी एक्स पे छः वाई पे चार, तो एक्स पे छः आ गया ये, और वाई पे चार जाएंगे तो लगभग ये पॉइंट, ठीक है। इस तरह से आपको क्या करना होगा, आना होगा। ये पॉइंट जो दोस्तों ये हो गया आपका जो है एक्स, वाई पे आपका चार हो गया और एक्स पे आप सीधा लेंगे तो छः, तो ये बिंदु बी हो गया, यानी कि छः कॉमा चार, छः कॉमा कितना दोस्तों चार हो गया। अब इस दोनों बिंदु को मिलाते हुए एक रेखा खींचेंगे आप इस टाइप से, ठीक है, सीधा रेखा आप लोग लेंगे, ठीक है, स्केल से मिला करके लेंगे तो पूरा सीधा होगा। ये हो गया समीकरण एक का ग्राफ। ये जो सीधा रेखा मिला वो समीकरण एक का क्या मिला दोस्तों, मुझे ग्राफ मिला। अब हम क्या करेंगे, बिंदु बी को बैठाएंगे तो बिंदु बी क्या है, बिंदु बी बोलता है एक्स, यहाँ पर दो समीकरण एक का हो गया, सी का लेंगे तो बिंदु सी एक्स पे चार वाई पे जीरो, तो एक्स पे आपका कहाँ आ गए हम चार आ गए और वाई पे जीरो, तो जीरो चलने के लिए ना तो ऊपर जाना होगा ना ही नीचे, जीरो मतलब जीरो। ये आपका देख लीजिए यहाँ पे आ रहा है जीरो, तो ये जो बिंदु होगा दोस्तों ये हो जाएगा आपका सी बिंदु हो जाएगा। सी बिंदु का इस टाइप से हम क्या करते हैं लिख लेते हैं आपका इधर, ठीक है। मान लीजिए ये सी बिंदु है आपका, एक्स पर चार और वाई पर कितना जीरो, इस टाइप इस टाइप से आप लोग लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। डी एक्स पे पाँच वाई पे एक, तो डी आपका जो एक्स पे पाँच आएगा वाई पे एक आएगा, तो लगभग ये पॉइंट जो है आपका आ जाएगा, ठीक है, ये पॉइंट लगभग आ जाएगा। ये जो पॉइंट आया दोस्तों आपका, इसका क्या नाम देंगे, इसका नाम देंगे हम डी, ठीक है, डी नाम देंगे और डी नाम देंगे, और इसका जो पाँच कॉमा एक आएगा, पाँच कॉमा एक। अब इस दोनों को मिलाते हुए एक क्या करेंगे हम लोग, रेखा खींचेंगे, तो कुछ इस टाइप का रेखा बनेगा मेरे पास, ठीक है, ये बना।
अब आप देख सकते हैं कि ये हो गया समीकरण दो का ग्राफ, ये हो गया समीकरण एक का ग्राफ, और ये दोनों क्या है, एक पॉइंट पे क्या हो रही है दोस्तों, कट रही है। अब आपको क्या करना है समझिए, ये छः है और ये क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सात हो जाएगा, ठीक है। अब आपको x का और y का मान निकालना है। समीकरण अब हल का मतलब ही होता है, आपको बोला था हल करने के लिए, तो हल का मतलब ही होता है कि x का और y का मान निकालना, किसके मदद से, ग्राफ विधि से। बोला गया था कि भाई ग्राफ विधि से क्या करो, यहाँ पे बोला ग्राफ विधि से हल ज्ञात करें। ग्राफ विधि से हल मतलब ग्राफ विधि से x और y का मान आपको क्या करना है, निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे समझिए, ये दोनों रेखा जिस बिंदु पे कटा उस बिंदु का कुछ ना कुछ निर्देशांक होगा। ये बिंदु आपका रिजल्टेंट बिंदु है, मान लीजिए आर, इस बिंदु का नाम क्या दे दीजिए आर। अब आपको x पे जाना है तो ये बिंदु आपको x पे कहाँ ले गई, लगभग लगभग आपको सात पे ले गई, तो सात x निर्देशांक कितना हो गया सात। और इसको आप जब y पे ले जाएंगे तो ये लगभग कहाँ आपको ले जा रही है, तीन पे ले जा रही है, तो y निर्देशांक इसका कितना हो जाएगा तीन। तो आप आपका जो, इसीलिए जो आपका आंसर हो जाएगा, चूँकि आपका जो रिजल्टेंट है आर का जो निर्देशांक है वो कितना दोस्तों सात कॉमा तीन है। और आपको बता दें इसीलिए आपका x बराबर हो जाएगा सात और y बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों तीन हो जाएगा। पहला x का वैल्यू होता है, दूसरा y का वैल्यू होता है, तो x यानी कि सात और y यानी कि तीन। अब आपका यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। ये हो गया दोस्तों लड़की का संख्या, लड़की का संख्या, और ये हो गया लड़का का संख्या। यही आपका क्या हो गया दोस्तों, आंसर हो गया। तो ग्राफ विधि से कैसे हम लोग x और y का वैल्यू निकालते हैं, जिस बिंदु पे दोनों ग्राफ क्या करेगा, क्रॉस करेगा, उस बिंदु का निर्देशांक ही क्या कहलाएगा, उस बिंदु का x निर्देशांक x का मान और y निर्देशांक किसका मान, y का मान। क्वेश्चन में बोला जा रहा था कि 10 टोटल विद्यार्थी थे, तो अब आप दोनों को जोड़ लीजिए, 10 पूरता है कि नहीं, सात तीन दस। और दूसरा बात बोला जा रहा था कि लड़की का जो संख्या वो लड़का की संख्या से चार अधिक है, तो देख लीजिए आपका लड़का का संख्या तीन है और लड़की का संख्या सात है, तो चार अधिक हुआ कि नहीं हुआ, तो यहाँ से आपका वेरीफाई हो रहा है क्वेश्चन। इस तरह से हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, आपका जो है ग्राफ के मदद से x और y का वैल्यू क्या करेंगे हम लोग निकालेंगे, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल रंग का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो हम अपलोड करें तो उसका Notification सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR study देखते रहिए।